स्वागत है आप सभी का MTV news India की एक नई वीडियो में। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल।
दिल्ली एनसीआर में बदलेगा मौसम का मिजाज। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ समेत इन राज्यों में होगी बारिश। आपको बता दें, उत्तर भारत में तेज गर्मी की शुरुआत हो चुकी है। हालांकि पश्चिमी विक्षोभ के असर के चलते उत्तर भारत के कुछ राज्यों में मौसम करवट बदल सकता है। mausam vibhag की माने तो आज यानी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में तेज हवाओं के साथ बारिश होने के आसार हैं। इसके अलावा दिल्ली एनसीआर में भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का प्रभाव देखने को मिलेगा, जिसके कारण 15 अप्रैल के बीच बादल छाए रहेंगे और हल्की बारिश हो सकती है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान आज यानी 16 अप्रैल के बीच मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, विदर्भ, मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में गरज चमक के साथ हल्के से मध्यम बारिश और तेज हवाएं 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती हैं। वहीं आज गंगेय पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में गरज चमक के साथ हल्के से मध्यम बारिश हो सकती है। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश में जैसे उत्तरी राज्यों में गर्मी का असर अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। दिन के समय चिलचिलाती धूप लोगों का जीना मुहाल कर रही है। हालांकि कुछ दिन तक देश के मौसम के मिजाज बदलने वाला है। उत्तर प्रदेश के लोगों को वीकेंड कूल रहने लगा है। उत्तर प्रदेश में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर अतुल कुमार सिंह के मुताबिक मध्य क्षोभ मंडल में एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के कारण पश्चिमी और पूर्वी यूपी में कहीं कहीं पर बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। इस अवधि में अलीगढ़, बदायूं, बागपत, बुलंदशहर, इटावा, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, हापुड़, हाथरस, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, मथुरा, मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, संभल और शामली के आसपास के क्षेत्र में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से झोंकेदार हवा चल सकती है। mausam vibhag के मुताबिक पश्चिमी हिमालय में एक पश्चिमी विक्षोभ की एंट्री हुई है। इसके साथ ही मध्य पाकिस्तान के ऊपर एक चक्रवाती दबाव बना हुआ है जो 16 अप्रैल को पश्चिमी राजस्थान की तरफ चला जाएगा। इन दोनों प्रभावों की वजह से इस वीकेंड को राजधानी दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों में बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। वहीं बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, ओडिशा और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में बारिश होने की संभावना बनी हुई है। वहीं हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में 15 अप्रैल के बाद बर्फबारी होने की संभावना है। mausam vibhag की माने तो मौसम में बदलाव की वजह से ईरान और पाकिस्तान होकर उत्तर भारत में पहुंचने वाली हवाएं यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हैं। इसके चलते फरवरी, मार्च और अब अप्रैल में भी मौसम करवट बदल रहा है। इसके साथ ही 16 अप्रैल के बाद एक बार फिर मौसम करवट लेगा। इसके बाद देश के ज़्यादातर राज्यों में गर्मी पड़ने वाली है। मध्य प्रदेश में अप्रैल के दूसरे सप्ताह में भी ओलावृष्टि के साथ बारिश देखी गई। मौसम में बदलाव ने जहां लोगों को गर्मी से राहत दी है, वहीं दूसरी ओर भारी बारिश किसानों की चिंता बढ़ा रही है। इसके साथ ही बीते दिन शुक्रवार को बारिश देखी गई। इसके साथ साथ अगले 3 दिनों तक प्रदेश में ऐसा ही मौसम रहने का अनुमान है। mausam vibhag ने गुना, भोपाल, शिवपुरी, अशोकनगर, नर्मदापुरम, इंदौर समेत प्रदेश के 30 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।